हाय फ्रेंड्स, स्वागत करते हैं आप सभी का एक बार फिर से। आप देख रहे हैं वाह SIMPLE, मैं आपके साथ सैयद शमशाद हुसैन। दो तीन हमारे फ्रेंड्स हैं जो कि Instagram में मुझे डीएम कर रहे हैं कुछ दिनों से कि सर kinemaster में एडिट कैसे करते हैं, हम अपना एक नया यूट्यूब चैनल ओपन करना चाहते हैं लेकिन हमें video editing के बारे में थोड़ा भी नॉलेज नहीं है, तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि आप एक video editing बताएं जो कि हम स्टार्ट कर सकें अपना यूट्यूब जर्नी। तो भाई साहब ये वीडियो आपके लिए हम शूट कर रहे हैं। अगर आप में से और भी लोग देखना चाहते हैं कि kinemaster में किस तरीके से एडिट करते हैं बेसिक से एडवांस तक, तो 10 मिनट में आपको पूरा सिखाएंगे और आप भी अपना यूट्यूब चैनल खोल करके चाहे ब्लॉगिंग हो चाहे टेक हो पैसे कमा सकते हैं। तो आइए कंप्लीट kinemaster किस तरीके से यूज करते हैं आपको बताते हैं, सिखाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए। वाह SIMPLE का मतलब ही है सब कुछ SIMPLE तरीके से आपको सिखाना। चलिए शुरू करते हैं। आ चुके हैं अपने मोबाइल के स्क्रीन पर और यहाँ पर प्ले स्टोर को ओपन करना है। प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद यहाँ सर्च बार में आपने सर्च करना है kinemaster, ठीक है, kinemaster. इसको आपने सिंपली इंस्टॉल कर लेना है। हमने इसे इंस्टॉल कर रखा है। मैं इसको वर्टिकल में करके एक बार आपको ओरिएंटल में दिखाता हूँ, ठीक है, ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। इस kinemaster को आप इंस्टॉल कर लेंगे और सिंपली इसको ओपन करेंगे। देखिए ये बिल्कुल फ्री है। अगर आप फ्री वर्जन इस्तेमाल करेंगे तो यहाँ पर आपको एक वाटर मार्क देखने को मिलेगा, ठीक है, जो कि ऊपर में देखने को मिलेगा। अगर प्रो इस्तेमाल करते हैं तो 300 कुछ रुपया इसका महीने का है और साल का तीन तीन हज़ार कुछ रुपये है, ठीक है। हमने यहाँ भी मंथ वाला ही लिया है इसको आपको बताने के लिए। देखिए यहाँ पर सबसे पहले आपको रेशियो मिलता है, ठीक है। क्रिएट न्यू पर आप क्लिक कीजिएगा तो 16.9 का जो रेशियो होता है ये यूट्यूब वीडियोस के लिए होता है। 19.16 का जो रेशियो होता है बेसिकली ये रील के लिए उपयोग किया जाता है, ठीक है, जिसमें आपको फुल स्क्रीन दिखाएगा। आप उसको टिकटॉक पर, विगो पर या अभी Instagram रील्स पर या टिक्की पर या फिर कहीं भी आप यूट्यूब शॉर्ट्स पर अपलोड कर सकते हो। 1.1 जो आपको दिख रहा है ये Instagram का जो पोस्ट दिख रहा है और 4.3 में आपका हल्का कटा रहेगा, ठीक है। 3.4 है, 4.5 है और 2.35.1 है। ये आपका जो गाने वगैरह शूटिंग देखते हो और आप दोनों तरफ से नीचे और ऊपर गैप रहता है, ठीक है, और बीच में पतला सा पट्टी जैसा रहेगा, उसी में आपका फिल्म चलेगा, तो वो हो गया। लेकिन ज़्यादातर यहाँ लोग 16.9 का इस्तेमाल करते हैं जो कि बहुत ही बेहतर है। क्रिएट पे आप क्लिक करेंगे, जैसे ही क्रिएट पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके से आपके जितने भी आपके डिवाइस में जो भी वीडियोज़ हैं वो सब आ जाएंगे। आपने जो वीडियो बनाया है वो कहाँ पर बनाया है यहाँ से आप सेलेक्ट कर लें, देख लीजिए आप सेलेक्ट कर सकते हैं वीडियोज़, फ़ोटोज़ यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। एक वीडियो हम यहाँ से सेलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है।
जो सभी आपको लगे एक वीडियो यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिए। अगर आपको कोई दूसरा और भी वीडियो इसमें ऐड करना है तो इस तरीके से दूसरा वीडियो यहाँ से आप ऐड कर सकते हैं, ठीक है। दूसरा वीडियो हम यहाँ से ऐड कर लिए, ठीक है। तीसरा चौथा इसी तरीके से आप ऐड कर सकते हैं। अब इसको यहाँ से कट कर देते हैं। अब देखिए इसको आपको बैक आ जाना है, एकदम बेसिक रूल आपको बता रहा हूँ यहाँ पर, ठीक है। चार ही यहाँ पर दिया गया है, एक मीडिया, एक लेयर, एक ऑडियो और एक रिकॉर्डर। अब इसका जो आप अभी सुन पा रहे होंगे ये इसका ओरिजिनल वॉइस है, ठीक है। अब हमको शुरू का पार्ट थोड़ा सा हटाना है क्योंकि वो हमें आ, नहीं चाहिए, तो हम यहाँ पर जैसे यहाँ से हमको यहाँ का पार्ट हटाना है तो यहाँ पर क्लिक करके इस वाले पे हम वीडियोस पर क्लिक करेंगे और ट्रिम एंड स्प्लिट पे हम क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए जो ट्रिम लेफ्ट है यानी लेफ्ट वाला साइड आपका एकदम ख़त्म हो जाएगा और इधर राइट वाला साइड एकदम ख़त्म हो जाएगा। और स्प्लिट करिएगा तो यहाँ पर आपका स्प्लिट हो जाएगा, वो अलग-अलग हो जाएगा दोनों, ठीक है। और स्प्लिट इंसर्ट फ्रीज फॉर्म में आपका फ़ोटो वहीं पर रुक जाएगा 15 सेकेंड के लिए। तो हमें साइड वाला जो लेफ्ट वाला पार्ट है उसको हटाना है, डायरेक्ट भी हटा हटा सकते हो या फिर स्प्लिट करके ऐसे कर सकते हो। अब ये दो वीडियो जो है दो पार्ट में बट गया, ठीक है। अब हमें इस पार्ट को डिलीट कर देना है तो यहाँ से हम डिलीट कर देंगे, ठीक है। इस तरीके से डिलीट हो गया। अभी आपको दिखाते हैं और क्या-क्या इसमें ऑप्शन देखने को मिलेगा। यहाँ रिप्लेस है, इसका आपको कोई अभी काम नहीं है, ठीक है। मिक्सर में आप इसकी आवाज़ को कम बेसी कर सकते हो अपने अनुसार। अगर आपको लगता है कि आवाज़ थोड़ा कम है तो आप बढ़ा घटा सकते हो, ठीक है। उसके बाद यहाँ स्पीड है, वीडियो का जो स्पीड है यहाँ से आप वीडियो के स्पीड को आ, कम कर सकते हो, ज़्यादा कर सकते हो। तो नॉर्मल छोड़ देते हैं क्योंकि ब्लॉगिंग ये एडिटिंग है, इसको नॉर्मल छोड़ देते हैं, ठीक है। और उसके बाद आपको यहाँ पर देखिए पैन एंड जूम का मिल जाता है। मान के चलिए हमें यहाँ तक जो पार्ट है इसको हमें थोड़ा सा जूम रखना है तो हम यहाँ पर स्प्लिट कर देंगे। देन उसके बाद यहाँ पर ये वाले पर क्लिक करके यहाँ पर पैन एंड जूम करके इसको यहाँ से इतना जूम कर लेंगे, ठीक है। और यहाँ पे इस पे टिक कर देंगे तो ये इतना ही जूम रहेगा। अब आप बैक करके यहाँ पर देखिएगा तो ये जूम में वीडियो चल रहा है अभी, और उसके बाद ये देखिए ओरिजिनल साइज में आ गया।
मधरकुंड का जो वाटरफॉल था वो अभी हमने देखा और उधर अभी दूसरे वाटरफॉल पे आए हैं, मेन वाले पे।
तो इस तरीके से आप जूम इन जूम आउट कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आप यहाँ पर देखिए रोटोटेट कर सकते हैं इस वीडियो को, देखिए इस तरीके से रोटोटेट कर सकते हैं। कोई वीडियो आपका उल्टा शूट हुआ है तो उसको आप इस तरीके से सही भी कर सकते हैं, ठीक है। देन उसके बाद यहाँ पर आपको फ़िल्टर का ऑप्शन मिल जाता है। अगर हमें फ़िल्टर लगाना है तो आप फ़िल्टर का बहुत सारा इस्तेमाल कर सकते हैं, देख सकते हैं फ़िल्टर बहुत सारा दिया गया है। इस तरीके से फ़िल्टर आप इसमें लगा सकते हैं, जो सभी फ़िल्टर आपको अच्छा लगे, सूटेबल लगे, उसको आप लगा सकते हैं। फ़िल्टर को अपने अनुसार कम या ज़्यादा यहाँ से कर सकते हैं, ठीक है।
अब उसके बाद देखिए अब क्या क्या ऑप्शन आपको मिलता है। अब यहाँ पर एडजस्टमेंट मिलता है। एडजस्टमेंट में आप वीडियो का सेचुरेशन अगर बढ़ाना चाहते हैं तो यहाँ से सेचुरेशन बढ़ा सकते हैं। यहाँ से कॉन्ट्रास्ट को घटाना बढ़ाना चाहते हैं तो उसको भी अपने अनुसार कर सकते हैं। ब्राइटनेस को बढ़ाना चाहते हैं, कम करना चाहते हैं, उसको भी अपने अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ पर विब्रेंस है तो इसको कम या ज़्यादा करना चाहते हैं तो ये भी कर सकते हैं। ये कलर को आपको ख़त्म करेगा, ठीक है। तो बस हम सेचुरेशन और ये कॉन्ट्रास्ट दो ही पर काम करते हैं। सेचुरेशन थोड़ा सा दे देते हैं अगर नेचर वगैरह का सीन है तो, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए आपका जो क्लिप ग्राफिक है, इसको आपको बेसिकली ये जो क्लिप है ये आपका काम आता है जब आप इस्तेमाल करते हो वीडियो के बीच में ट्रिम करके, कट करके, ठीक है। तो इसका कोई ज़्यादा रोल नहीं है, मैं जब जिस वीडियो में रिक्वायरमेंट पड़ेगा उसमें बताऊंगा। जो यहाँ पर ये वाला ऑप्शन है, इसको आप क्लिक करोगे तो ये चारों तरफ से जो आप देख रहे हो ये ब्लैक जैसा बन जाएगा, ठीक है। तो हमें ये नहीं चाहिए। अब यहाँ पर आपको वॉल्यूम एक्सप्लोजर है, इक्वलाइज़र है, अगर आप ए एम रेडियो जैसा आवाज़ चाहते हैं इसमें वॉइस बूस्टर या बस रिड्यूसर या हिप हॉप नॉर्मल जो भी चाहते हैं आप यहाँ पर क्लिक करके उसको छोड़ दीजिए, ठीक है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको ट्रांसकोड है, एक्सट्रैक्ट ऑडियो है, वॉइस चेंजर है, बहुत तरह के ऑप्शन है, लेकिन ये सब का ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ता है, ठीक है। लेयर में क्या-क्या आपको देखने को मिल जाता है। लेयर में यहाँ पर मान लीजिए कि आप वीडियो में कुछ बता रहे हो, बोल रहे हो, तो यहाँ पर मीडिया पर क्लिक करके और उस वीडियो को या फिर उस फोटो को दिखाना है आपको। मान के चलिए कि उस पैलेस को आपको दिखाना है, तो यहाँ पर आप इस तरीके से फ़ोटो वगैरह का भी इस्तेमाल कर सकते हो, इसको छोटा बड़ा अपने अनुसार कर सकते हो, ठीक है। देन इसी तरह से आप लोगो भी लगा सकते हो। तो यहाँ पर इस तरीके से लगा दिया, इस तरीके से आप देख सकते हो। अगर किसी के बारे में बता रहे हैं, कुछ दिखा रहे हैं, तो इस तरीके से आप लगा सकते हैं, ठीक है। अब देखिए, अब और आपको बताते हैं मीडिया में आप फ़ोटोज़, वीडियोज़ कुछ भी लगा सकते हैं। अगर आप वीडियोज़ लगाना चाहते हैं तो वीडियोज़ भी यहाँ से आप लगा सकते हैं। अगर उस वीडियो के बारे में आप बता रहे हो तो आप इस तरीके से आप वीडियोज़ भी यहाँ पर इस तरीके से लगा सकते हो, देख सकते हैं। अभी हमने एक लगाना तो फ्रेम भी आप लगा सकते हो। फ्रेम लगाने के लिए आप यहाँ से क्लिक कीजिएगा, ठीक है। यहाँ पर क्लिक करके इस पर लेयर पे जाइएगा और स्टिकर पे जाइएगा और यहाँ से आपको जो स्टोर दिख रहा है ना, यहाँ से आपको मोबाइल का जो फ्रेम होता है ना, वो आपको इंस्टॉल कर लेना पड़ेगा। तो अगर आपने लिया हुआ है पैड वर्जन तो ही आपको मिलेगा, अन्यथा आपको यहाँ पर कुछ बेसिक चीज़ें ही देखने को मिलेंगी, ठीक है। जैसे अभी हमें पैड वर्जन लिया है तो हमें बहुत सारा स्टिकर्स यहाँ पर देखने को मिल जाता है और हम इसमें चाहें तो यहाँ पर फ्रेम भी लगा सकते हैं, ठीक है। मोबाइल का फ्रेम लगा सकते हैं। तो यहाँ पर देख लेते हैं हमारा मोबाइल का जो फ्रेम है, फ्रेम है वो यहाँ पर हमारा है। और अगर नहीं है आपका इसमें, ठीक है, तो भी आप लगा सकते हैं। कहाँ से देखिए थ्री डी फ़ोन है यहाँ पर, यहाँ से भी मैं बता रहा हूँ, अगर नहीं होगा तो उसका भी उपाय बताऊँगा। यहाँ से आप इसको फ्रेम को लगा सकते हो तो ऐसा लगेगा आपका कि जो आपका जो सीन है वो यहाँ पर देखिए मोबाइल के अंदर है। इस तरीके से, इस तरीके से इसको जितना बारीकी से आप लगाएंगे, जितना बारीकी से लगाएंगे, जितना कलाकारी इसमें करेंगे, उतना ही बेहतरीन देखने को ये लगेगा, ठीक है, इस तरीके से। और फिर इसको आपको यहाँ पर इस तरीके से तीर लेना है, ठीक है, इस तरीके से तीर लेना है। यहाँ पर ख़त्म हो रहा है तो यहाँ पर इसको बराबर ऐसे कर देंगे और यहाँ पर इस तरीके से देख लेंगे, ठीक है। अब देखिए और क्या-क्या आपको ऑप्शन मिलता है। यहाँ पर अगर आप किसी बीच पार्ट में कुछ गड़बड़ बोल दिया है या कुछ ऐसा बोल दिया है, उसको आप फिर से दोबारा से आ, चाहते हो कि रिकॉर्ड करके हम फिर से वॉइस ओवर कर दें, तो यहाँ से ट्रिम कर देंगे, यहाँ से स्प्लिट कर देंगे, ठीक है। स्प्लिट करने के बाद मान लीजिए यहाँ इस पार्ट तक आपने कुछ ऐसा बोला है जो आपको नहीं चाहिए, तो आप यहाँ पर फिर से स्प्लिट करके, ठीक है, और यहाँ पर फिर बैक जाएंगे और इसका जो वॉइस है वो कम कर देंगे। कम करने के बाद यहाँ पर आएंगे, यहाँ पर आने के बाद यहाँ रिकॉर्डिंग स्टार्ट करेंगे और फिर उसमें ओवर है आपका वो यहाँ पर फिर आप वॉइस ओवर करके रिकॉर्ड हो गया। अब इसको स्टॉप कर देंगे तो ये पार्ट आप, आपका जो है अलग से आप वॉइस ओवर भी कर सकते हो, ठीक है। और क्या-क्या ऑप्शन है यहाँ पर देखिए, इफ़ेक्ट्स में आप इफ़ेक्ट्स में आप यहाँ पर किसी पार्ट को ब्लर कर सकते हो कुछ देर के लिए। मान लीजिए आपके अगल-बगल कोई ऐसा गर्ल वगैरह दिखी या फिर कुछ ऐसा दिखा जो आप नहीं चाहते हो या उसकी परमिशन नहीं है, तो आप उसको इस तरीके से ब्लर भी कर सकते हो यहाँ पर, ठीक है। ब्लर को आप यहाँ से स्पीड ज़्यादा या कम अपने अनु-, अनुसार यहाँ से कर सकते हो, ठीक है। और यहाँ पर देखिए, और भी क्या ऑप्शन आपको मिलते हैं। लेयर पे आप क्लिक करेंगे और इफ़ेक्ट्स पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ब्लर के साथ साथ आपको और भी बहुत सारे चीज़ देखने को मिल जाएंगे। जैसे आप ऐसे कीजिएगा तो देखिए इस तरीके से होगा, ठीक है, ये पूरा का पूरा इस तरीके से, इस तरीके से हो जाएगा, ठीक है, यहाँ से। और इसको आप चाहते हैं कि हम इस पार्ट में थोड़ा सा रखें तो इतना पर करके इसको फिर आप यहाँ से स्प्लिट कर दीजिएगा, ठीक है, इस तरीके से। उसके बाद लेयर पर जाएगा। स्टिकर्स में देखिए आपको बहुत सारा स्टिकर्स मिलता है। जैसे कि आपको कहीं पर कुछ आ, लिखना है तो मान के चलिए हमें यहाँ पर कुछ लिखना है तो हम यहाँ पर देखिए किस तरीके से लिखेंगे। यहाँ पर ये वाला टेक्स्ट लिए, ठीक है, ये वाला टेक्स्ट को यहाँ थोड़ा सा यहाँ से कर दिए जहाँ से आपको चाहिए। अब इस पर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ सेटिंग्स में जाएंगे और यहाँ पर हम कुछ लिख सकते हैं। जैसे इस तरीके से हमने लिखा यहाँ पर, इस तरीके से, इस तरीके से लिखा यहाँ पर। देन उसके बाद नीचे में लिख दिया प्लीज़ सब्सक्राइब, ठीक है, प्लीज़ सब्सक्राइब, सब्सक्राइब। अब देखिए ये जो, ये जो, ये जो हमने लिखा यहाँ पर, इसको छोटा बड़ा करके आप यहाँ पर सजा सकते हो। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि यहाँ पर देखिए आपका ये इस तरीके से लिखा हुआ आएगा, जो काफ़ी अट्रैक्टिव लगेगा, काफ़ी अच्छा लगेगा।
देखने में काफ़ी डर लग रहा था, एहतियात बरतना ज़रूरी है कई बार ऐसा होता है कि आप कहीं भी घूमने वगैरह जाते
वीडियो में वाटरमार्क देने के लिए आप यहाँ पर जाएंगे, टैक्स पे जाएंगे और इस तरीके से, सॉरी कट चुका है, इसको फिर से हम लाते हैं, ठीक है, फिर से यहाँ से हम kinemaster को लाते हैं।
बीच में अगर आपका कट जाता है तो आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, आपका जो प्रोजेक्ट है वहीं से एकदम आएगा, ठीक है। यही kinemaster में खूबी है। वीएन में है लेकिन उसमें बहुत स्लो है, देखिए एकदम वहीं से स्टार्ट हुआ, ठीक है, वहीं से एकदम स्टार्ट हुआ। तो अभी वाटर मार्क देने के लिए टेक्स्ट पर आप जाएंगे और यहाँ पर इस तरीके से हम लिखते हैं, इस तरीके से लिख करके, ठीक है, वाह SIMPLE इस तरीके से लिखते हैं और यहाँ पर जो फ़ॉन्ट है उसको चूज़ करके जो भी मुझे पसंद होता है यहाँ से ऐसे दे देते हैं। और इस तरीके से आप वीडियो में कहीं पर भी छोटा सा इस तरीके से लगा के इसका जो ओपेसिटी है उसको थोड़ा कम कर देते हैं, ठीक है। आप इसका कलर भी यहाँ से चूज़ कर सकते हैं, मान के चलिए ब्लैक रखना चाहते हैं तो ब्लैक रखिए। अब देखिए ये वाटर मार्क आपको दिखेगा, आप इसको जितना छोटा बड़ा में रखना चाहते हो वो वीडियो में आप रख सकते हो, ठीक है। तो इस तरीके से वाटर मार्क हम यहाँ पर इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। और अगर बीच में स्प्लिट करना है, कुछ ऐसा पॉइंट आपने बोला फिर उस चीज़ को दिखाना है तो स्प्लिट करके बीच में आपको जो ट्रांसफार्मर जो लगाना होता है, यानी वीडियो के, के ख़त्म होने के बाद जो वीडियो अगला आए वो थोड़ा स्टाइलिश करने, इस पर आपको माइनस पे इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए बहुत सारे इफ़ेक्ट्स मिल जाएंगे आपको। इफ़ेक्ट्स आप इस्तेमाल कर सकते हैं। ये वाला मुझे अच्छा लगता है, मैं इस इफ़ेक्ट को इस्तेमाल करता हूँ। देखिए इस तरीके से आपको और भी यहाँ पर बहुत सारे इफ़ेक्ट्स मिल जाएंगे इस तरीके से, जो आपको अच्छा लगता है वो आप अपने अनुसार यहाँ से चूज़ कर सकते हैं, इस्तेमाल कर सकते हैं। देखिए इस तरीके से बहुत सारे इफ़ेक्ट्स हैं। आप स्टोर में क्लिक करके यहाँ पर और भी सारे इफ़ेक्ट्स इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप इफ़ेक्ट का इस्तेमाल कर सकते हैं यहाँ पर। देन उसके बाद अगर आप चाहते हैं इसमें म्यूज़िक वगैरह ऐड करना, ठीक है, अभी तो हमने टेक्स्ट बताया, स्टिकर बता दिया, टेक्स्ट बता दिया। स्टिकर में बहुत सारे स्टिकर आपको मिलते हैं भाई साहब, यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत सारे स्टिकर्स हैं। आप चाहते हैं इसमें कुछ ऐसा लगाना, वर्क वगैरह, दिल वल वगैरह लगाना, तो वो सब भी यहाँ पर आप इस तरीके से फिट कर सकते हैं, बिठा सकते हैं। जितना बारीकी से कीजिएगा उतना अच्छा आपका यहाँ पर रिजल्ट जो है निकल करके आएगा। अगर आप वीडियो बना रहे हैं योगा वगैरह का, तो योगा वगैरह का भी यहाँ पर आपको स्टिकर्स मिल जाते हैं। इस तरह का स्टिकर्स का आप इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। और भी बहुत सारे स्टिकर्स हैं आपको इसमें यहाँ पर मान के चलिए कुछ इस तरीके से बर्थडे केक वगैरह का लगाना चाहते हैं या सोशल मीडिया का लगाना चाहते हैं तो वो भी आप यहाँ से लगा सकते हैं, ठीक है। और न्यूज़ वगैरह बना रहे हैं तो यहाँ पर इस तरीके से लाइव वगैरह, ये ये जो होता है ना, इसी को आदमी लगाता है लाइव न्यूज़ व्यूज़ वगैरह में, और इस तरह से करके यहाँ पर इसको खींच देता है लास्ट तक। तो सब इफ़ेक्ट्स का ही कमाल होता है यहाँ पे, ठीक है। आप देख सकते हैं बहुत सारे हंसने वाला इमोजी और भी बहुत सारे इमोजीज़ हैं यहाँ पर जो इस्तेमाल आप कर सकते हैं बड़े ही आसानी से, ठीक है, इस तरीके से। और आपने जान लिया यहाँ पर स्टिकर्स के बारे में, टैक्स के बारे में। अब टैक्स को लिख करके और नीचे जो चलता है न्यूज़ वगैरह में वो कैसे लगाते हैं, जैसे मान के चलिए यहाँ पर आपको हिंदी चूज़ कर लेना होगा और यहाँ पर देखिए इस तरीके से लिखिए मेरे चैनल, सॉरी मेरे सी एच ए चैनल को सब्सक्राइब सब्सक्राइब करें, ठीक है। इस तरीके से जितना बड़ा आप लिखना चाहते हैं लिख लीजिए, मैं शॉर्ट में आपको बता रहा हूँ। अब इसको इस तरीके से नीचे लाइए। नीचे लाने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर टेक्स्ट पर ही क्लिक करके यहाँ पर आपको बैकग्राउंड कलर मिलेगा, या इसको इनेबल कर दीजिए और फुल विथ बैकग्राउंड कर दीजिए, ठीक है। अब यहाँ से बैक जाइए और इसको यहाँ पर ले जाइए, ठीक है। यहाँ पर ले जाने के बाद आप इस चाबी वाले पे क्लिक कीजिए, ठीक है। इसको यहाँ पर लास्ट करिए, ठीक है। इसको यहाँ पर लास्ट करिए और फिर यहाँ पर चाबी वाले पे क्लिक कीजिए और इस पर क्लिक कीजिए प्लस वाले पे, ठीक है। और इसको धीरे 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 बारीकी से इस तरीके से ऐसे चलाइए, ठीक है। और अब अब आप देखेंगे जो वीडियो का आउटपुट है वो यहाँ पर आपको कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगा। देख सकते हैं आप यहाँ पर देखिए नीचे ऐसे इस तरीके से लिखा हुआ आपको देखने को मिलेगा, ठीक है, इस तरीके से।
खुशी होती है ना भाई साहब। वैसे देखिए हम लोगों का जो फ़ोटो है कितना ज़बरदस्त है। यहाँ देखिए सब।
और फाइनली आप यहाँ पर और क्या मैं बता रहा था, हाँ टेक्स्ट देख लिया। हैंड राइटिंग में आप यहाँ पर किसी पार्टिकुलर एरिया को दर्शा रहे हैं एरो वगैरह से, तो इस तरीके से आप दर्शा सकते हैं, ठीक है। अगर आप स्क्वायर से दर्शाना चाहते हैं तो इस तरीके से दर्शा दर्शा सकते हैं, और राउंड वगैरह में दर्शाना चाहते हैं तो इस तरीके से आप दर्शा सकते हैं, ठीक है, इस तरीके से दर्शा सकते हैं। ये तो हो गया इसका कमाल। और अब आप देख सकते हैं यहाँ पर फिर लेयर पर क्लिक करते हैं तो आपने जाना मीडिया, इफेक्ट, स्टिकर, टैक्स और हैंड राइटिंग, ये सब आपने जान लिया। अब वीडियो में आपको सॉन्ग वगैरह लगाना है तो यहाँ ऑडियो पर जाएंगे। जो इसका kinemaster का जो अपना वीडियो ऑडियो होता है वो कॉपीराइट फ्री ही होता है, ठीक है। पैड वर्जन लेंगे तो और भी बहुत सारे आपको यहाँ पर जो सॉन्ग है वो देखने को मिलेगा। तो इस तरीके से आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, एक कोई जो भी आपको पसंद आता हो यहाँ से आप उसको प्लस पर आइकन पर क्लिक करके लगा देंगे, ठीक है। और इसका जो साउंड है आप वो आप 20 या 25% देख लीजिएगा, अपने अनुसार रखिएगा। आपकी आवाज़ से जो बैकग्राउंड का साउंड है ना वो कम होना चाहिए ताकि लोगों को डिस्टर्ब ना हो। फिर इस तरीके से आप यहाँ पर इस तरीके से लगा सकते हैं साउंड।
का जो वाटरफॉल था।
इसको पूरा में आप चाहते हैं लगाना तो आप यहाँ क्या करेंगे, डकिंग पे क्लिक करेंगे। डकिंग पे क्लिक करने के बाद आपका जो ऑडियो है वो पूरा यहाँ पर लग जाता है, ठीक है। लूप पे क्लिक करेंगे और यहाँ इस पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो ये देखिए ये आपका ऑटोमेटिकली पूरा ले लेगा, लूप लूप टू एंड, ठीक है। तो लूप टू एंड मतलब आपका जो ऑडियो है वो पूरा लास्ट तक का जाएगा, जितना भी आपका जो वीडियो है ना उसका लास्ट तक का आपका साउंड जाएगा। पर्टिकुलर एरिया में चाहते हैं तो अपने हिसाब से आप दे सकते हैं इस तरीके से। तो यहाँ हमने देख लिया, अब इसको हम आपको दिखाते हैं। मान के चलिए हमें यहाँ इस पार्ट से अब यहाँ पर कट चाहिए, ठीक है, यहाँ पर कट चाहिए हमको, तो इधर का पार्ट हमको नहीं चाहिए राइट साइड का, इस पर क्लिक कर दिया, ठीक है। और ये वाला जो सेकंड वाला वीडियो था ये भी हमको नहीं चाहिए तो इस पर भी क्लिक कर दिया। अब ये बावन सेकंड का वीडियो हो गया इस तरीके से। और ये जो जितना वीडियो रहेगा ना आपका वो उतना ही आएगा, जो नीचे वाला है वो हट जाएगा टोटली, ठीक है।
यहाँ देखिए सब।
देखिए ये हट जाएगा। अब ये ज़्यादा भी हमने खींच दिया था तो भी कोई दिक्कत वाली बात यहाँ पर नहीं है, ठीक है। इस तरीके से हो गया ये वीडियो तैयार। और आप लोगो लगाना चाहते हैं तो मीडिया पर जाएंगे, आपने जो पहले से लोगो बना करके रखा है, फॉर एग्जांपल हमने यहाँ पर एक लोगो बना करके रखा है, वो हम आपको दिखा देते हैं। यहाँ पर मान के चलिए ये हमारा लोगो है, ये बना करके जो हमने रखे हैं गोल वगैरह जैसा भी राउंड का हमने लगा कर रखा है, इस तरीके से यहाँ पर लगा दिया और लगाने के बाद इसको इसको पूरा ऐसे खींच दिया वीडियो के लास्ट तक, ठीक है। तो ये आपका जो लोगो है वो यहाँ से लोगो लग जाता है, ठीक है। इस तरीके से आपका लोगो लग जाता है। तो यही कुछ रूल्स हैं जिससे आप स्टार्टिंग करके वीडियो को बड़ी आसानी से जो है एडिट कर सकते हो। इसका फ्री वर्जन आप लेते हो तो ऊपर में यहाँ पर kinemaster लिखा हुआ आएगा, फिर पेड वर्जन लेते हो तो kinemaster नहीं आएगा और बहुत सारे फीचर्स आपको देखने को मिलेंगे। तो बहुत आसान से और बहुत शुरुआती तौर से आप जब स्टार्ट करोगे ना तो धीरे धीरे आपको बहुत चीज़ें सीखने को मिल जाएगा। इसमें बहुत चीज़ें हैं, तो जितना डीप में आप जाओगे, जितने अच्छे तरीके से करोगे, उतना अच्छा आप यहाँ पर प्रोजेक्ट अपना तैयार कर सकते हो। अब यहाँ पर आपको एरो पर क्लिक करना है, क्लिक करके आपका जो रेशियो है वो आप यहाँ पर मैं बता दे रहा हूँ, जो टेन एट्टी पर रखिए, चूँकि तीन सौ साठ से ज़्यादा यहाँ पर कोई लोग देखता नहीं है, ठीक है। तो और जो आपका बिटरेट है, बिटरेट को आप दस के पार रखिए कम से कम, ठीक है, दस के पार रखिए, आपका क्वालिटी अच्छा आएगा। और यहाँ पर आपको दिख जाएगा कि आपका जो जो वीडियो टोटल एमबी हुआ वो कितना हुआ, ठीक है। अभी हमारा सिक्स दशमलव छः जी बी फ्री है और पैंसठ एम बी का ये हमारा वीडियो तैयार हुआ है। यहाँ से सेव करके आप वीडियो को एक्सपर्ट कर लीजिए इस तरीके से। अब इस वीडियो को आप कहीं भी अपलोड करिए अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर या Facebook पर या फिर अपने यूट्यूब चैनल पर। I hope कि जो तीन चार भाई लोग पूछ रहे थे कि सर आप video editing किस तरीके से करते हैं, video editing सिखाइए kinemaster में, तो उनको आ, समझ में आया होगा, कुछ ना कुछ सीखने को मिला होगा। वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन प्रेस करिए। मिलते हैं किसी और एक फ्रेश टॉपिक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए अपने परिवार का ख्याल रखिए। Good bye, take care.